डौक्टर बाबा साहीब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी नमस्ते विद्यार्थी मित्रो डोक्टर बाबासाइब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना जोतीर्माई परिसर ना चेतन्य स्टुडियो माथी हुँ डोक्टर ज्यागरूती चेमहता गुजराती विशाई ना मदनिश अध्यापक आप सवने आवकारू आजे हुतमने विनियन विद्याशाखाना प्रथम वर्षना मुख्य विशै गुजराती ना पेपर एक गुजराती गध्यना एकम आठ श्री पन्नालाल पटेल रजीत मडेला जीव नवलकथाना अंश प्रथम संगात प्रक्रण नो अभ्यास कराविशुुु तो विद्य पन्नालाल पटेलनो परिची जुईये तो पन्नालाल पटेलनो जन्म साबरकाठानी सरहदे आवेला मांदली नामना एक नानकडा गाममा खेडुत पिता नानशा पटेलना घेर इस्विशन उग्णिसो बार मा थयो होतो मांदली राजस्थानना डुंगरपूर जिल्लामा आवेलू गाम छे पन्नालालनू बाल पटेलने काठे प्रकृतिनी गोध मां उचर्यू छे पिता नानशानू घर एक नानकडा गाममा विद्यानू घर तरीके ओडखातू कार्ण के पिता अभण लोको सामक्ष ओखारनी कथा गाईने समढ़ावता अलप शिक्षित पण हि हीरबानू अरणक वहाल पामेला गाममा गबा गोरनी निशाल चालती नहीं पन जैशंकरा नंद नामे एक साधू साथे पन्नालाल मेगरज बनवा गया एक वकत मेगरज मा इडर ना महराजा हिम्मत सीनों मुकाम हदो तक मलता जैशंकरा नंद ना प्रस्चाहन थी पन्नाल एक सुन्दर गीद मधूर स्वर्मा गायू तेथी महराजाय खुश थाईने पन्नालाल ने इडर बोडिंग मा वदू अभ्यास नी व्यवस्था करिया बी त्या सहाय दी तरीके उमाशंकर जोशी नो परीचेई थोयो इडर मां अंगरेजी चार चोपडी एटले अत्यार धोरण आठ सुधी नो अभ्यास केहवाई जे तेमने कर्यो पची आर्थिक मुश्केलियोने कार्णे शाला छोडी देवी बड़ी परन्तु तेमनामा उंडी समझ मनुष्रने पारखवानी शक्ती आत्मविश्वास गजबना हाद्दा जे तेमना जीवननी महामूली मूड मिल मा नोकरी, कापड़नी डुकाने, वेयर हाउस ना मैनेजर, मेल जीन स्टोर मा महताजी, विजडी कंपनी मा मीटर रीडर, दुदेश्वर्व, वाटर वर्क मा ओयलमेन, दड़वानी घंटिये, वगेरे इम जात जात नी नोकरियो करता करता भात भात ना लोको नो परी चै, अने विविद अनुभवो थया, आ दिवसो तेमना जीवनना वासंती दिवसो हदा, मेडा, पावा, गीतो, हर्याडा, खेतरो, हर्ड, हुडा, बढदना गमकता, गुगरा, साथेनू, मोकलाश भर्यू जीवन, जाने स्वप्न बनीने रही जाई, एम आर्थिक, विट दमना भरडो लेती हती, एवामा, उग्णिसो चत्रीस मा तेमना मित्र, उमाशंकरे, लखो, पन्नालाल, एम कहीने, लखवानी प्रेरणा, अने प्रोस्चाहन आप्या, अने ए रिदे, पन्नालाल मा पडेली, आत्मश्रद्दाने संकोरी आपी, सर्जन शक्तिने जीविकानू साधन बनाव्यू, तेमने सुखदुखना साथी, पानेतरना रंगो, वात्रकने काठे, चीतरेली दिवालो, वटिनो कटको, रोम मटीरियल, वगेरे जीवा, एकत्री स्वार्ता संक्रहो आप्याच्छे, तो वडामना, मलेला जीव, मानवीनी भवाय, भांग जराती साहित्याने भेट आपीछे, तो जमाई राजा, वैतरनीने काठे, डुलिया सागसी समना, वगेरे जीवान नाटको, एमना तरफती मड़्याचे, अलब जेलब द्वारा संस्मरणो, जिन्दकी संजीवनीनीना सात भाग द्वारा, आत्मक था, बाल साहित्या, तेम एकसो पंदर जिटला पुस्तको प्रगट कर्याचे, तेमनी वार्ताओमा थी, जार मांच प्रतीनिदी संजयोपन प्रगट थायाचे, तेमने जीवनना छेल्ला श्वास सुधी लख्यू छे, क्षैना दर्धमा सारवारनी आडसर्थ हता, तेमने सामणवानु संपुर्ण बंद थाई गईू हतु, अने बेहराश आवी गई हती, तो बन तेमने जीवन श्रद्धा गुमावी न हती, अंतर नी कोई अजब मस्ती थी, जीवन जीवता रहा, अने सर्जन द्वारा सरस्वतीनी साधना कडता रहा, विधी सर्नु शिक्षन साव अल्प छता, जीवननी पाठशाडाना बवडा अनुभव थी, सम्रुद पन्नालालेनु सम्वेदन तंत्र, पन्नालालेना हाथे, एक एक थी उँची कोटीनी रजनाओ प्रगट करावीने रह्यु। हम्मेशा सामी व्यक्तिने तेना तरफ खेजी राखेचे, जीवनने एना रम्य अने रुद्र बन्ने रूप मा जोयू अने मानेऊचे, सर्जन मा पन रम्यता अने रुद्रता आलेखी परम विश्वाईना अंश स्वरूपे, तेथी एमनु सर्जन, इतर्जन अने साहित्य रसीको सर्वने एक सर्खी रिते स्पर्षतु रह्यू छे, ओगणी सो ओगणे सीमा सत्योतेर वर्ष्णी वाए तेमनु अवसान थायू, सर्जक परीचे जुहाबाद विद्यार्थी मित्रो आपनेचे गद्यांश नो अभ्यास करवाना छीए, ए गद्यांश नवलकथा म सवती लोगप्रिय साहित्य प्रकार छे, संस्कृत साहित्यमा तथा मध्यकालीन गुजराती साहित्यमा वार्ताओ रजाती आवी छे, परन्तु आजनी नवलकथानु स्वरूप संपूर्ण बने अरवाजीन छे, जे स्वरूपे गुजराती साहित्यमा नवलकथा विक्सी छे ए पस्ट्रीम माथी उत्री आवेलो साहित्य ब्रकार छे नवलकथानी स्वरूप चर्चा करता यश्वंत शुकल कहे छे के जीवन व्यभारतो जेवो हाई तेवोज चित्रीत करवानू एमा उद्रिष्ट छे तथा पी एमाना पात्रो प्रसंगो औने रसबिंदु कलपीत औने नवीन होवा थीज एने नोवेल अथ्वा नवलकथा नाम आफ्वामा आव्यूश उग्णिस्मी सदीना मध्यभाग मा पस्चिमना साहित्यनी प्रभावक असर गुजराती साहित्य उपर थाई अने पद्य उपरांत गद्यमा पन साहित्य सर्जन थवा लाग्यू फड़ स्वरुप गद्यमा अनेक नवा प्रकारों खेडाया जेमाननी बंद, नाटक, जीवन चरीत्र, आत्मकथा, प्रवास्वरणन, टुकी वारतानी जेम नवलकथामा पन पस्चिमना साहित्यमा थी अपना वायलो साहित्य प्रकार बन्योश आधुनीक युगमा नवलकथाई करवट बदलीचे, सुधारक युगमा संसा सुधारानु लक्ष ताकीने बेठेली गुजराती, नवलकथा, पंडित युगमा मुल्य बोज तरफ वडेली, तो गांधी युगमा मुन्षिये कलात्मकता तरफ एनु सुकान वालेलू पंडालाले मानवनी अने ते साथे समस्टीनी वास्तविक छबी कलात्मकरीते आलेखवानों प्रयास कर्यों नवा युगमा स्वरूप अने सामगरी, भाषा अने अभिव्यक्ती इत्यादी द्रश्टिये नवलकथा नवा रूप रंग धारन करे छे ए वात फरी कोईक वकते कोई एक सोकान्थी फलश्रूती मा सहे जे 25 नवलकथा ओतो चीरंजीव मुद्रा धारन करे छे ए आशास्पद वात छे खरे खर नवलकथा लोकप्रिय बनी छे तेज समय आदूनीकोना अगरणी सुरेश जोशी नू एक विधान नोंधिये तो नवलकथा ए लोकप्रिय साहित्य प्रकार छे आथी लोकरंजननी सीमाने उलेंगवानू गणाने माटे अगरू थाई पड़े छे मांगने पहुची वडवा जथाबन नवलकथाओ लखाती जाई छे पण साहित्य रूपे पस्ट्रिम मा ए शक्यताओ प्रगट करी छे ते जोधा अपने खूब पाचर रही गया छिए एमज कहवानू प्राप्त थाई छे तो विद्यार्सी मित्रो हवे अपने मलेला जीव नवलकथा नो टुको परीजेई जुईए तो मलेला जीव 1921 मा पन्नालाले मलेला जीव नवलकथा आपी मेगाणी प्रस्ताव नामा कहे छे मलेला जीव निवानी अने विजार्स्रूष्टी एक नवतर बढ़ छे मात्र चौपडी न थी आखी कथा माजी तेनी कला प्रमाणी ने आपने एम जरूर कहिये के मलेला जीव मात्र कथारस आपती चौपडी न थी ए सर्जन थी ए विशेश लेखी नी माती अवश्पणे अउतरन स्वाभाविक सर्जन छे आमा सर्जन नो वेग अने कल्पनानो आवेग भरेला छे तेथी जनपद नी एक था प्रत्यक वाचक नी पोतानी स्नेह सुरूष्टी बनी रहे छे गामडानी बे भिन्न ग्णाती ना यूवान प्रेमियो कांजी अने जीवी आ कथाना मुख्य पात्रों छे जन्मास्टमी प्रसंगे कावडियाना डुंगरनी नेल मा भरायेला आ मेला मा आकस्मिक रिते भेगा थाई गयेला कांजी अने जीवी वच्चे प्रथम मिलने एमना रदै मा प्रणाईनी वसंथ पांगरे छे खरे खड़तो एम कहवू जुईये के एमना हैया मा लागणी वन्नु गम्मर वल्वनु फर्तु थाई जैज मनथी मलेला एबे जीव विकुटा के विरिते पड़े छे अने केवा संजोगों मा पाछा पण मले छे तेनी रदै द्रावक कथनी अने ते निमीते स्थूल सुक्ष्म प्रेमनी साथे साथे मानवीना रहेला सत्वनी कपरी कसोटी करती वस्मी परिस्थियत्योंनु वेधक चित्र अहीं सबल रिते आलेखन पाम्युज छे जीवी तरफना प्रेमने कारणेज कानजी जीवीने पोताना गामना गाईजा साथे परणावेचे पन बेउ वाते सूख विचारता कानजी अने जीवीना जीवतर आ कारणे तो जेर जेवा विशेश थाई जहेचे वहमी धनी तरफनी शायररीक तेमज मानसीक त्रास सहन न थता जीवी रोटिलामा जेर मेलवी आत्महत्या करवानो प्रायत्न करेचे परंतु विदी वशात अजहनता ए रोटलो दूलो खाई जाईचे अने जीवी विधवा बनेचे शोक मगन जीवी मानसीक सम्तुला गुमावी बेसे चे कान जी पन आदिवसो मानोकरीनी शोध मा अने समाजना मेहना थी बचवा शहर चाल्यो गयेलो होई चे अन्ते एक दिवस कान जीने खबर पड़ता ते शहर माथी आवी बुंडा हाले जीवती पागल जीवी ने पोतानी साथे लई जये छे अहीं मृत्यू थिये अधिकी मानव जीवननी करुण तानो प्रत्यक्ष अनुभव वाजकोने थाईच वाड़ताना अन्ते एक पात्र भगतना हैया माथी भारे श्वास साथे सरी पड़तो उदगार लेखके मुख्यो छे वाहरे मानवी तारु हैयू एक पालोही ना कोगडा ने बीजीपा प्रीत ना घुटडा असहज उदगार एक कथा निमित्ते पन्नालाले करेलू मानव जातीनू यथार्थ जीवन दर्षन बनी रहे छे मलेला जीव पन्नालाल पटेलनी यशोदाई नवल कथा छे जीवी अने कान जी आ नवल कथाना मुख्य पात्र छे कावडिया डुंगरनी नालमा जन्मा श्टमीना मेले चकडोलमा बन्ने मली जाय छे प्रथम प्रक्रणनू शिष्षक प्रथम संगात छे गुजराती नवल कथानी परंपरामा नायक नायका शेहरी अने उच्चे वर्ग वर्णना होई एवी अगाव आवेली कथाओ माथी मलेला जिव जूदी पड़ेश्षे नोखी पड़ेश्षे गुजराती साहित्य परिशदना प्रमुख पदे थी एम कहुँ हत्तु कि कोशियो पन समझी शके एवी भाषामा साहित्य रचावू जुईए गुजराती टुकी वार्तामा गामडू धुमकेतुनी वार्ताओ द्वारा अव्यू गांधी युगमा समाजना छेवाडाना मानसो ग्राम समाज तलपदी भाषानो साहित्यमा विनियोग आदी वलन साहित्य रचनावूमा प्रगट थवाल लाग्या हाता बद्र वर्गनु साहित्य के भव्याती भव्यक कल्पना शिलज साहित्य नथी पन ग्राम समाजनी वास्तविक क्रोशी अने आधारिद जीवन शेली ग्रामीन तहवारो ग्ण्याती जातीनी लाक्षनिक ताओ गांबडाना प्रजा जीवननी तासीर प्रगटावतु साहित्य गांधी युग ना गुजराती साहित्यमा महत्वनु स्थान प्राप्त करेचे मलेला जीवनी प्रथम आवरुती 1931 मा प्रगट थाई ते काडमा मेडामा लोक जीवननों धबकार जिलती छबी आ नवल कथामा सुपेरे अंकीत थाई छे कान जी पटेल ग्णातीनों युवान चे जीवी ग्णातीये वाणंद चे बन्ने मलेला जीवनों स्ने, संगर औने व्यथानु आलेखन नवल कथाने यश अपावे छे पात्रानु सारी भाषा विशेव्यस्तुनी यथा योग्य मावजद आ नवल कथामा धईच्छे प्रथम संगात मलेला जीव नवल कथानु पहलू प्रक्रण छे जे आपणा अभ्यास नो एकम छे, जेनो विगते अभ्यास करीशु तो कावडिया डुंगर नी नाड मा जन्मा श्टमी नो मेलो भारायो छे मेलामा महालता युवानो नी वात नी वात थी नवल कथानो प्रारंभ थाये छे अपनी संस्कृतीमा मेलानु आगवू महत्व छे, मेलामा चकडोलनु पण एटलूज महत्व चकडोल अहीं कानजी जीवीनु मिलन स्थान बने छे जीवी पासे चकडोल वाडाने आफवाना छुटा पैसा नथी, तेना वती कानजी पैसा आपे छे वाड़ चीतनी तक मले छे, जोडे बेसीने चकडोल महालवानी आ मुल्यवान तक कानजी जीवीनो प्रथम संगात बने छे चकडोलनु चक्र पूरु थाया पची धरती पर पग मुखती वकते, स्वल्ग माथी नीचे उतर्या होई एवु अनुभवतो कानजी पोताना गाम तरफ पाछा वडती वकते जीवीनो सानिद्य जंखे छे कानजी पोताना गाम उगडिया तरफ पोताना साथीयो साथे जतो होई छे त्यारे जीवी रस्तामा तेने माली जाये छे जीवी कानजी तथा तेना मित्र हीराने पोताना घेर लैजेवा माटे आग्रह करेचे गरे लैजेवामा सफड थाईचे प्रथम वखत मलेला बेजीव एटले कानजी जीवीने परस्पर आकर्षन थाईचे तेवा समवादो आप्रक्रण माँचे कानजी ने वड़ावती वखते जीवी कहे छे पोते न भूली जाओ एटलू याद रागजियो ने बाकी अमे तो हवे भूली रहा आप्रक्रण माँ जीवी औने मनी बनने सक्खियो छे चे मेलामा साथे गई छे उगडिया गामनों कानजी तेनों मित्र हीरो तथा काली पगेरे साथे गईो छे कानजी ने एक मोटा भाई तथा भावी अने बत्रीजी रतन पण छे कानजीना लगन हजी थया नथी गाममा एवीज चाप छे के कानजीना लगन न थाई तेवु तेना भाबी इच्छे चे प्रथम प्रक्रण ना अंते जीवी गाम माथी विदाईलेता कांजी ने जोय रहे चे प्रक्रण ना अंते वाचक कांजी जीवी बाबते कुतुहल पूर्वक प्रवुरुत थाई चे कानजी, हीरो, काली, जीवी, मनी जेवा पात्रों नो सिधो परीचेई समवादे द्वारा आ प्रत्थम प्रक्रण माँच थायेचे कानजी ना भाई, भावी औने भत्रीजी रतन्नों प्रत्यक्ष उल्लेक्थ थयोचे कानजी औने जीवी बनने मलेला जीव तरीके भावक समक्ष रजु थायाचे केवडिया डुंगर नी नाडमा जन्मास्टमी नो मेडो भरायो हतो एवा वाक्य थी मलेला जीव नवलकथानो प्रारम बथायेचे डुंगर नू नाम केवडियो डुंगर छे जन्मा स्टमी नो मेडो भरायानो प्रसंग छे आपनी ग्राम्य संस्कृती मा मेडानो विशेश महत्व छे जन्मा स्टमी नो तेहवार उत्सव अने आस्ता पुर्वक उजवाई छे रातरीना बारवाग्य क्रिष्ण जन्मनी उजहवणी नी आपने त्या भव्य परमपरा छे आठमनो मेडो गुजराती प्रजा जीवनना उल्लासमा सहजरीते वणाई गयो छे उमदा सहित्य क्रुती द्वारा आपने देश, काल, स्थर्ड अने प्रजा जीवनना प्रवाहो विषे जानी शक्ये छिए वाचक मात्र विगतो नथी मेडव दो पन सहित्य क्रुती द्वारा ते रजनामा रहेल अनुभव विश्वने कलात्म क्रित्ते पामे छे मेडे चडेली गेली युवानीनु लेखके तादर्श वर्णन करूँछे डुंगरनी नाडमा युवान यूतियो ना टोडाओ उभराईचे बार महिने एकवार एटलेगे दर जन्मास्टमिये भराता मेडाना कारणे योवनना कोलाहलमा नाडनु बार बार मासनु मोन तुट्टु वार तेहवार अने मेडावु आपनी गम्य संस्कृतीना लैमा वड़ी गयलाचे नदीक इन्यारे अत्वातो पोवराणिक मंदीरना सानिध्यमा मेडो भराई आरजनामा डुंगरनी नाडमा आवेला महादेवना मंदीरनु वर्णांचे केवडिया डुंगरनी सामी बाजु बीजो डुंगर शे बनने डुंगर वच्चे मानवी योनो जूलतो पूल पूलच बंधाई गयो शे ए द्वारा लेखक मेडे महालवा आवेला योवननी वाद करेचे जेम जेम दिवस धड़तो जाय शे तेम तेम जगडोड मा छेल्ली मजा माणी लेवा माटे युवक युवतियो नी वदिती जती भीड मा मणेला जीव नवलकथाना नायक नायक नायका कानजी अने जीवी बनने छे मेडो मढवानू निमित बने छे चकडोडनू उपर नीचे थवू जीवन चक्रना प्रतिक तरीके उपसी आवे छे चकडोड मा महालवाना जीवी ना पैसा कानजी चुकवे छे तेतो समवादिनू बहानू कहो के सर्जकनी प्रयुकती कहो मेडे मढया पछी छुटा पड़ू ए पण नी यदी छे मेडाना दिवसे समी सांजी पोदपोताना गाम तरफ वडता लोकों मा बे जण एवा छे जीना जीव मड़ी गया छे एक दिवस माटे छुटा पड़वानू छे पण हैया मड़ी गया छे ए बे पेईकी नायक एवो कानजी केवो लागे छे तो एनू वरणन जुओ कानजी नी उम्मर 25 नी हशे पाँज हाथ नो तड़ो जुवान कही शकाए एवो एनू काठू पन हतु एनी पहले आखो मा जेटली हास्यनी छाट हती एटली लापरवाही पन देखायावती हती पगमा अडिशेर वजनना नाल जडेल फुदडियो वाडा जूडा हाथा कुटी सुधीनु धोतियू रंगीन खमीस उपर सफेद कोड अने माथे गुलाबना गोटा वाडो लाल साफो हता साफानी बाननी कोई अनेरी हती अने एमाई छोगूतो जाने एमज मुकी जानतो हतो उपरांत पाछा लांबा तलाने गडामा वीटीने कोई और रंग जमाव्यो हतो नवाज गोटा बांधेला पावानी जोड पन गडामा लटकती हती पावा उपरेली भात पावा प्रत्यनो शोख छतो करती हती आवा कानजी ने चकडोडमा जीवीनी जोडे बेस्वानू मले चछे चकडोडमा बन्देना पैसा कानजी चुकवे चे हेठा उत्रीने हुँ तमने पैसा आपी दश एउ बोलती जीवीना प्रस्तावना प्रत्योतर रुपे कान जी रुपियो आलताई चकडोड मां आम जोटा जोट एटले के जोडे बेसनार न मले तो वड़ी पैसा मां शी विशात छे एउ विजारी ले छे पण बोलतो न थी अने एटलूज बोले छे के तमारा करता कैपैसा वधारे छे चकडोड मां जीवी कान जी ने पावो वगाडवानू सुझवे छे अने कान जी बे लीटी वगाडे छे फागणने वाईरे आव्या जोबनिया वैशाकनी वाईरे उड़ी जतारे कान जीना गीतनी अब्बे कडी पावाना सुर्मा वहती थाई अने हैयानी गती बदलाई गई चगडोड मां एकज बेठक मां जूडे बेठा हता त्यारे स्वर्गनों अनुभव हतो अनि चगडोड पूरू थाया पछी स्वर्ग उठी गयानों रंज पन हतो जीवी कान जीने पैसा अफवानी चेश्टा करे छे पन कान जी पैसा लेतो नथी परस्पर नी निगटता वदे छे तेवा संवादोथी वाजक कान जी जीवीना प्रथम संगातना मादूरियने माने छे कान जीने प्रथम नजरेज गमी गयेली युवतीनू तादर्श शब्द चित्र लेखके आलेख्यू छे परन्तु खरूत पूछो तो जीवीनू रूप मोर टाक्या जेवूज हतू उम्मर विशनी आसपास हती नमुने दार सागना सोटा जेवी एनी देहलता हती काटिला अंगोमा तंदू रस्तीनी सुर्खी तपू तपू करी रही आती लंब गोल मोने शोबा आपती अणियाणी आखोमा कोमार नी लज्जा तथा युवानी मस्ती वच्चे जाने द्वन्द चालता हता अने एमाई काजणना अंजन तो कोई जादू नाज काम करी रही आहता आ बदू जाने ओचु होई एम दरियाई छीटनो गागरो अने गवन पहरी आहता तानी ने बांदेली कापडनी कसोना मोती भर्या गोटा उष्ट भाग पर रमत करता लजकनी चालमा ओर उमेरो करता हता कानजी अनि जीवी विशेना सर्जकना वर्णनो परस्पर आकर्षन थायानी वातने सहज रिते प्रतिती योग्य बनावेच्छे कानजी ना मोटा भाईनी दिकरीनु नाम रतन छे रतन माटे भाबी ये बंगडियो मंगावी छे ए याद आवता कानजी बंगडी खरिद्वा थंबी जाये छे आ घटनानू उमेरन करी सर्जक कानजीनू तेना परिवार मा केवुस थान छे ते दर्षावे छे 25 वर्षना थयेला कानजी माटे भाई भाबी सहेज पन चिन्ता करता नथी तेना लगननू विजारता नथी एवी गामलोको मा चालती चर्जाना सर्चानो उल्लेक द्वारा लेखक कानजी जीवी अपरणीत होवाना कथानकने रमणिय रीते रजू करेच मेडो पतावी पोतपोताना गाम पाचा फडता कानजी पोतानी जाल जडपी करी आगण थाई गएली जीवी अने तेनी सहेली मणी सुधी पहुची जाये जड़े चालवामा गमतो संगात मले तो सफरनी मजामा वधारो थाई कानजी कहे छे एकवार करी जूह संगात पछी अध्वच्चे मेलिये तो केजो केम हीरा रस्ते चालता जी जीवी मणीनु गाम आवे चे जीवीना आगरती मनोर अने काली जीवा बिजा मित्रोंने अलगा करी कानजी तेना मित्र हीरा साथे जीवीना घरे जाये चे उगडिया गामनों कांजी जीवीना घरे चा पीवारों काईचे जीवीना बापू साथे वातो थाईचे फरीवखत मडवानी वात थाईचे कुवे पाणी भरवाना बहाने मनी अनी जीवी बेडु लाईने निकड़ेचे उगडिये जवा निकणता कांजी ने छेली पड़ सुधी जीवी जोई रहे छे अने पोते न भूली जाओ एटलू याद राख जोने एम कहती जीवी ना उन्डा नेश्वास साथे विद्यार्थी मित्रो प्रथम संगात प्रक्रण पूरु धाईज तो विद्यार्थी मित्रो आ मलेला जीव नवल कथाना अंश प्रथम संगात प्रक्रण ना अभ्यास बाद तमे तमारी प्रगती चकाशी शक्षो चिमा नीचेना प्रश्णो ना उत्तरो आपो 1. प्रथम संगात प्रक्रण कै नवलकथा माथी लेवामा आव्योच्ष E 2. मलेला जीव नवलकथा ना लेकक कोण चे 3. प्रथम संगात प्रकणना आधारे कानजी अने जीवीनु शब्द चित्र आलेख तो विद्यार्थी मित्रो आब आटलू अवश्य वांज जो मलेला जीव न मोड नवल कथा के जेना लेखक्षे पन्नालाल पटेल अने मिजा पुस्तक नो पण अभ्यास करवो जुए अने मिजा पुस्तक चे तरस्या मलक नो मेग अनि जेना लेखक्षे मनिलाल हव पटेल गुजराती साहीत्य परिश्यद नू प्रकाशन गुजराती साहीत्य नो इतियास ग्रन्थ चम्मा पन्नालाल विशेक जे प्रक्रण मुकाई उचे तेनो पन विशेश अभ्यास आपे करवो जुईए तो विद्यार्थे मित्रो अहियां आपने एकम आठनो अभ्यास कर्यो हवे फरी पाचा कोई नवा एकम साथे मलिशू आप खुब प्रगती करो एवी शुबकामना आप सवनो खुब-खुब आभार अस्तु